चंडीगढ़ निगम में मेयर, सीनियर डिप्टी मेयर और डिप्टी मेयर पद के लिए 30 जनवरी को चुनाव होने वाले हैं। चुनाव की तारीख हाई कोर्ट की तरफ से 30 जनवरी तय कर दी गई थी, जिसके बाद से राजनीतिक पार्टियों में आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है, जिसके चलते भाजपा की ओर से की गई प्रेस वार्ता के दौरान चंडीगढ़ भाजपा के प्रधान द्वारा आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के अलायंस को झूठा करार दिया गया था, जिससे कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता नाराज हैं। वहीं दूसरी ओर आम आदमी पार्टी के प्रधान प्रेम कन्ने गर्ग ने इन सभी आरोपों को नकारते हुए कहा कि भाजपा को अपनी हार दिखाई दे रही है, जिसके चलते ये लोग हमारे इंडिया अलायंस पर सवाल उठा रहे हैं और इसके साथ ही जनता को भी गुमराह करने का काम कर रहे हैं। लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। हमारे पार्षद किसी अन्य पार्टी का साथ नहीं देने वाले हैं। इस बार चंडीगढ़ नगर निगम चुनाव में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के अलायंस के साथ आम आदमी पार्टी का ही मेयर बनेगा। वे आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता हैं और आम आदमी पार्टी के साथ ही खड़े रहेंगे। चंडीगढ़ से संवाददाता रविंद्र कुमार की रिपोर्ट।
ਹੁਣ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਹਾਲ ਦੇਖ ਲਓ ਤੁਸੀਂ। ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਇੱਕ ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ। ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਸਮਝੌਤਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਹਾਲੇ ਕੱਲ ਦੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਨਿਤੀਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਇੰਡੀ ਗਠਬੰਧਨ ਛੱਡ ਕੇ ਚੱਲ ਗਏ। ਕਿਹੜਾ ਗਠਬੰਧਨ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ? ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਵੀ ਮੋਦੀ ਜੀ ਦੀ ਨੀਤੀਆਂ ਤੋਂ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋ ਕੇ ਔਰ ਸਾਡੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੇਖ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸੇ ਕੌਂਸਲਰ ਸਾਨੂੰ ਵੋਟ ਕਰਨਗੇ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਰ ਹੈ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੌਂਸਲਰ ਵੋਟ ਨਾ ਕਰ ਦੇਣ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੋਬਾਈਲ ਫੋਨ ਚਲਾਉਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਦੀ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਹੈ? ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮੇਰੇ ਫਰੈਂਡਸ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਾਂਗਾ ਵੀ ਮੈਸੇਜ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡੱਕੇ ਹੋਏ ਆ ਆਪਣੇ ਕੌਂਸਲਰ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਕਰਨ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਣੇ ਘਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹ ਮਿਲ ਸਕਣ।
देखिए, इसमें बेसिकली क्या है, भाजपा हर तरह के हथकंडे अपनाएगी, अपना रही है, पीछे भी अपनाए, ठीक है, कि किसी न किसी तरह जो पब्लिक का मैंडेट है वो रिवर्स हो जाए। पब्लिक का मैंडेट आम आदमी पार्टी के साथ शुरू से था, लेकिन पहले साल आपने देखा होगा कि हमारी एक वोट को इनवैलिड करके बीजेपी ने अपना मेयर बनाया था। तो अब क्योंकि अलायंस है और हमारे पास 20 जो है पार्षद हैं, तो बड़ा क्लियर कट जो मेजोरिटी है हमारे साथ है। तो अब इस स्टेज पे भी अगर बीजेपी या उनके नेता जो ये कहते हैं कि हम अपना मेयर बनाएंगे, तो इसका मतलब सीधा सीधा यही है कि कोई ना कोई तोड़फोड़ करने के अभी भी वो ताक में है। जबकि हमारा ये है कि ये ऐसा इस बार नहीं होने वाला और पब्लिक देखेगी कि इस बार जो तीस तारीख को मेयर है वो आम आदमी पार्टी का और सीनियर डिप्टी मेयर और डिप्टी मेयर जो है कांग्रेस के ही बनेंगे।